हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, very very good morning. I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इस सेशन के अंदर में। और ये जो सेशन रहने वाला है ये आपकी प्रिपरेशन को एक तरीके से पूरी तरह चेंज करने वाला सेशन रहने वाला है। इसका एश्योरेंस मैं आप सभी को दे सकता हूं। एक बार मैं स्ट्रीमिंग चेक कर लेता हूं, हमारी स्ट्रीमिंग शुरू हुई है या नहीं हुई है। तो गुड मॉर्निंग एक बार कमेंट कर दीजिए सभी के सभी फटाफट से और मैक्सिमम लोगों तक शेयर कर दीजिए। देखिए, किसी चीज़ से अगर हमें बेनिफिट मिल रहा है तो हमें मैक्सिमम शेयर करना चाहिए। शेयरिंग इज केयरिंग। तो जैसे हिंदू न्यूज़पेपर वाला सेशन मॉर्निंग में हम सात बजे लेते हैं, आप उसको भी मैक्सिमम क्या करिए, शेयर करिए और इस वाले सेशन को भी शेयर करिए। आप सभी जानते हैं कि मैं सुबह सात बजे आप सभी के साथ हिंदू न्यूज़पेपर का क्या लेता हूँ, सेशन लेता हूँ। आप उसको शेयर कर सकते हैं, देखिए आपको बहुत हेल्प मिलेगी। इस सीरीज के अंदर में आपको क्या देखने को मिलेगा, NCERT करेंगे हम हिस्ट्री की क्लास छः से लेके बारह तक की NCERT करने वाले हैं। चैप्टर वन की समरी मैं आज आपको करवाने वाला हूं और बहुत ही इजी वे में, मतलब आपको आज यहां से समझ आएगा कि हाँ एग्जाम के अंदर में क्या-क्या चीजें आती हैं और इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, इसकी टेंशन नहीं लेना। इसकी पीडीएफ कहां-कहां मिलेगी, ये देखिए इंस्टाग्राम हैंडल है तिवारी प्रशांत 26, यहां पर आपको मिल जाएगी। ट्विटर पे कनेक्ट कर सकते हो। पीडीएफ कहां मिलेगी, Prashant Tiwari 26, आप ये तस्वीर देख सकते हैं, ये चालीस हजार के आसपास में इसमें सब्सक्राइबर है। Prashant Tiwari पीडीएफ नाम का टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो कुछ भी टेंशन नहीं लेना, पीडीएफ की टेंशन नहीं लेना है, नोट्स बनाने की टेंशन नहीं लेना है, आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, मेरे साथ में इस सेशन में जुड़े रहना और आगे की तरफ बढ़ते रहना। तो दोस्तों अगर मैं शुरू करूं तो हिस्ट्री, अगर मैं शुरू करूं तो हिस्ट्री का मतलब होता क्या है दोस्तों? पहली बात तो ये समझने की कोशिश करिए। अगर मैं आपको सीधा सीधा सिंपल, और देखिए मैं कोई बुकिश डेफिनेशन और इन सब चीजों में नहीं जाने की कोशिश कर रहा हूं, जो चीज हो चुकी है, क्या है, जो पास्ट में घट चुकी है और हमारे पास उसके कोई ना कोई रेफरेंस है, उन सभी को हम हिस्ट्री मानते हैं। अब यूपीएससी की तैयारी में या फिर स्टेट पीएससी की तैयारी में हिस्ट्री को हम डिवाइड करते हैं एंशिएंट के अंदर में, मेडिवल के अंदर में मॉडर्न के अंदर में। ये इंडियन हिस्ट्री इस प्रकार से हम डिवाइड करते हैं। एक वर्ल्ड हिस्ट्री अलग है, वो अलग कॉन्सेप्ट है। वर्ल्ड हिस्ट्री के अंदर में world war one, world war two, Australia के अं-, ओ, अमेरिका के अंदर में रेवोल्यूशन आना, फ्रांस के अंदर में रेवोल्यूशन आना, वो चीज़ें अलग है। हम इंडियन पर्सपेक्टिव में अगर देखेंगे एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री, तो हम अगर शुरू करते हैं, मैं आपको एक टाइमलाइन दे रहा हूं, रफ एक टाइमलाइन दे रहा हूं। सबसे पहले हम बात करते हैं एंशिएंट हिस्ट्री की बात करते हैं, क्योंकि जो सिक्स क्लास की जो NCERT है वो एंशिएंट हिस्ट्री का जिक्र करता है। अभी आज हम कहां पर हैं दोस्तों, 2022 के अंदर में है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यानी कि कहीं से शुरू करके हम 2022 तक पहुंचे हैं, तो कुछ जीरो होगा। तो इसको जिस दिन क्राइस्ट का जन्म हुआ था, जीसस का जन्म हुआ था, उसको हम जीरो मान लेते हैं, रेफरेंस मान लेते हैं। इसके आगे की तरफ जब हम चलना शुरू करते हैं, और अभी हम कहां पर हैं, 2022 के अंदर में हैं, ठीक है। इसके बाद में आप सभी को पता है 1947 में हम आज़ाद भी हुए थे, है ना। इससे पहले भी कुछ ना कुछ हुआ होगा, सारी चीज़ें चल रही होंगी, और इसके पीछे का एरा, ये सारी चीज़ें हैं। तो याद रखिएगा एंशिएंट हिस्ट्री, अभी हम बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं आपके साथ एंशिएंट हिस्ट्री की। तो एंशिएंट हिस्ट्री शुरू होती है आपकी स्टोन एज से शुरू होती है। पहले हमें पता चलेगा कुछ पत्थरों से, कुछ मटेरियल से हमें ये चीज़ पता चलेगी कि स्टोन एज नाम की एक चीज़ है जहां पर कोई मटेरियल नहीं होगा करता था, चीज़ें जोड़ने के लिए लोगों, मतलब जो जानवर को मारने के लिए, शिकार करने के लिए किसका, स्टोन का इस्तेमाल किया जाता था। फिर ब्रॉन्ज एज आएगा, फिर उसके बाद आप सोचिए, आप इंसान हैं, इंसान की तरह सोचिए। पहले हम क्या करेंगे, छोटे मोटे हथियार बनाएंगे, मारकर खाने की कोशिश करेंगे, जिनको हम हंटर्स बोलते हैं। फिर उसके बाद क्या होगा, अब आपको लगेगा यार थोड़ा सा इवॉल्व हुआ जाए, कुछ इकट्ठा भी कर लिया जाए, हर्डर्स बन जाएंगे। फिर हम क्या बन जाएंगे, हर्डर्स। मैं आपको एंशिएंट हिस्ट्री की बात कर रहा हूं जो इस बुक के अंदर में आपको पढ़ने को मिलेगी। तो क्या हो गया, स्टोन एज आएगा। स्टोन एज के बाद में आप क्या करने लग जाएंगे, हर्डर्स बन जाएंगे। हर्डर्स के बाद में आप सभी जानते हैं कि धीरे धीरे आप क्या करने लग जाएंगे, किसान खेती करने लग जाएंगे। फिर खेती करते करते आपको लगेगा यार ज्यादा खेती कर रहे हैं, तो उसके बाद में हम क्या करते हैं, अब इसको थोड़ा सा ट्रेड करने लग जाते हैं। अब जब ट्रेड करना शुरू करोगे तो आपको पता है धीरे धीरे क्या होगा, शहर, विलेजेस, शहर, मर्चेंट्स, ये चीजें डेवलप होनी शुरू होंगी। और उसके बाद में क्या बनता है, महाजनपदाज, आप सभी जानते हैं जनपदाज। फिर वैदिक पीरियड, पोस्ट वैदिक पीरियड, फिर उसके बाद में उसी टाइम पे हम पढ़ेंगे बुद्धिज्म, जैनिज्म भी पढ़ेंगे। फिर उसके बाद धीरे धीरे आगे पढ़ना शुरू करेंगे हम, तो हम क्या करेंगे, अब देखेंगे कि वैदिक एरा, पोस्ट वैदिक एरा, फिर उसके बाद में धीरे धीरे Gupta era, Gupta era, merchant era, ये सारी चीजें बढ़ती जाएंगी, बढ़ती जाएंगी, बढ़ती जाएंगी। फिर हम कहां पहुंच जाएंगे, 600 मैंने आपको अभी रेफरेंस दिया, जो जिस दिन क्राइस्ट का जन्म हुआ था उसे हम क्या जीरो मान लेते हैं, और आगे की तरफ हम जाते हैं तो इसे कॉमन एरा बोलते हैं, पीछे की तरफ हम जाते हैं तो इसे हम बी सी ई बोलते हैं, बिफोर कॉमन एरा। तो प्लीज याद रखिएगा, इधर हम प्लस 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 करते हुए चलते हैं, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, और अभी हम कहाँ आ गए उन्नीस सौ सैंतालीस, फिर उसके बाद में दो हज़ार बाईस, ठीक है। इसमें हम उल्टा चलते हैं, पाँच सौ, हज़ार, ठीक है, इधर क्या नाम है आपका दो हज़ार, ऐसे चलते हैं। ये टाइमलाइन ऐसी होती है। तो स्टोन एज की हम जब बात करते हैं तो पैंतालीस सौ के आसपास चले जाते हैं, सारी चीजें हम ऑलरेडी पता है, लेकिन अभी मैं आपको एक ब्रीफ बैकग्राउंड दे रहा हूं। तो एंशिएंट हिस्ट्री हम पढ़ते हैं कहां तक, मोटा मोटा जब हम पढ़ते हैं तो यहां से पढ़ते हैं, मतलब यहां से ये वाला पूरा एरिया, फिर इसको भी ऐड कर दो तो सात सौ मान लो, मैं मोटा मोटा मान लेता हूं, सात सौ के आसपास तक हम क्या करते हैं, एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ते हैं। फिर मेडिवल पढ़ते हैं हम, सात सौ से लेकर मान के चलो सोलह सौ तक हम क्या करते हैं, मेडिवल पढ़ते हैं। और उसके बाद में सोलह सौ के अंदर में जब ब्रिटिश आ जाते हैं, उसके बाद से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक हम क्या करते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ते हैं। और उसके बाद में जो आ जाता है उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में अभी तक जो भी चल रहा है उसको हम पढ़ते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये एक रफ आइडिया देने की कोशिश करी मैंने आपको, बाकी ये सारी की सारी चीज़ें, ठीक है, ठीक है। तो अरे उसके अंदर में मत अभी कंफ्यूज मत होइए ध्रुव नारायण जी, वो मैंने एक रेफरेंस मतलब ये एराज का जिक्र किया आपके साथ में कि वैदिक एरा आएगा जहां पर पढ़ाई लिखाई की बात होंगी, फिर उसके बाद में पोस्ट वैदिक एरा आएगा, फिर उसके बाद जनपदाज, महाजनपदाज, ये सब चीजें होंगी। अभी इन सब चीजों में मत पढ़िए कि बिल्कुल टाइमलाइन, मैं आपको बता रहा हूँ हिस्ट्री में वर्ड्स आपने सुने होंगे, तो पहले लेक्चर में आपको ये सब चीजें बताए दे रहा हूँ कि ये सब चीजें भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है। Foundation Batch लॉन्च हो चुका है, अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये कोर्स मिल जाएगा। टेंशन नहीं लेनी, इसके अंदर P R T live code use करना है। आप देख सकते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, answer writing, current affairs program, M C Q based learning, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। तो पहला चैप्टर हम शुरू करते हैं, what, where, how and when. What, where, how and when. क्या, कहां, कैसे, कब। तो ये तीनों के तीनों एस्पेक्ट, ये चारों एस्पेक्ट हम पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर में। और इस चैप्टर के अंदर में हम बात करेंगे स्टोन एज की बात करेंगे। क्लियर है? तो हमें अगर देखा जाए तो हमें क्या-क्या जानना है, किस प्रकार के घरों में रहते थे लोग, क्या खाते थे, कहाँ रहते थे, आपस में उनका रिलेशन कैसा होता, वहां पर अगर मान के चलिए वो फिर एग्रीकल्चर करते थे या नहीं करते थे, क्या वो एग्रीकल्चर के साथ में किसी जानवर को भी डोमेस्टिकेट करते थे या नहीं करते थे, ये सारी चीजें हम इस चैप्टर के अंदर में पढ़ने वाले हैं। There are several things about our past, like what people use to eat, क्या खाते थे, किस प्रकार के कपड़े पहनते थे, वहां पर अगर देखा जाए किस प्रकार के घरों में रहते थे, तो अगर देखा जाए वो हंटर्स की तरह रहते थे, हर्डर्स की तरह रहते थे, फार्मर्स की तरह रहते थे, रूलर्स की तरह। अभी मैंने आपको बताया सबसे पहले क्या रहता था, पहला फेज क्या आया, हंटर्स की मारना और खा लेना। फिर हम अगला स्टेज कहां पर, इकट्ठा करना, हर्डर्स। फिर उसके बाद में फार्मर्स की एग्रीकल्चर की जानकारी रही होगी, फिर खेती करना शुरू किया होगा, फिर ट्रेड करना शुरू कर दिया होगा। अब आपको पता है जब ट्रेड करना शुरू किया तो कुछ ना कुछ क्या होंगे, थोड़े से पावरफुल होंगे, पैसा आएगा। और उसके बाद में जब होगा, जब पैसा आता है, पावरफुल होता है, तो क्या होती है, क्लासिफिकेशन सोसाइटी के अंदर में हो जाती है। अब जब सोसाइटी के अंदर में क्लासिफिकेशन होती है तो रूलर्स, रूलिंग क्लास, इन सब चीजों का डेवलपमेंट होता है। फिर प्रीस्ट, क्राफ्ट्स, ये सारी चीजें डेवलप होनी शुरू होती हैं। किस प्रकार के गाने, क्या खेलते थे, क्या करते थे, बच्चे कैसे टाइम स्पेंड करते थे, सारी की सारी चीजें, ठीक है। तो ये मैप जरूर याद रखना, NCERT के अंदर में अगर ये मैप दिखाया गया है और इसके अंदर में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके exam के अंदर में डायरेक्ट आ सकते हैं। ये मैप रिवर सिस्टम का मैप है और ये सब कॉन्टिनेंट का मैप है। इसके अंदर पाकिस्तान भी है, बांग्लादेश भी है, नेपाल भी है, भूटान भी है, श्रीलंका भी है, सभी इसके अंदर में इंक्लूडेड हैं। यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आपके exam के अंदर में आ सकता है, क्योंकि NCERT के अंदर में पांच रीजन का जिक्र किया गया है आपके स्टोन एज के समय पर। एक कौन सा जिक्र किया है इसका, किरथार सुलेमान रेंजेस, यहां पर एक इनका जिक्र किया गया है। आपका इंदस रिवर सिस्टम, इसका भी जिक्र किया गया है। आपके नर्मदा, इसका भी जिक्र किया गया सेंट्रल रीजन के अंदर में। आपके गारो हिल्स का भी जिक्र किया गया है, यहां पर भी हो सकता है। और साथ में गंगा का भी जिक्र किया गया, और गंगा की सबसे इंपॉर्टेंट जो ट्रिब्यूटरी है कौन सी, सोन नदी, इसका भी जिक्र किया गया है। तो ये आपके exam में आ सकता है डायरेक्ट एज इट इज। तो प्लीज याद रखिएगा, ये रिवर सिस्टम आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जैसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, ये क्या नाम है, किरथार सुलेमान इंदस, इसको आप अरेंज करिए नॉर्थ टू ईस्ट ऐसे अरेंज करिए, मतलब south to east, east to west ऐसे अरेंज करिए, ऐसे क्वेश्चन आएगा। तो इस मैप के अंदर में सबसे पहली बात तो याद रखिएगा, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका सभी के सभी हैं। साउथ एशिया के अंदर में सब कॉन्टिनेंट क्यों कहा जाता है, इस पूरे के पूरे रीजन को सब कॉन्टिनेंट क्यों कहते हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन एक बार ऑलरेडी आ चुका है। हाँ, किरथार सुलेमान रेंजेस, रेंजेस, ठीक है, क्लियर। तो प्लीज याद रखिएगा, ये भले ही स्मॉलर है कॉन्टिनेंट से, लेकिन इतने बड़े हैं कि ये रेस्ट ऑफ एशिया से सीज के द्वारा क्या है, सेपरेटेड हैं, माउंटेन्स के द्वारा सेपरेटेड हैं, हिल्स के द्वारा सेपरेटेड हैं। इस कारण से हम इस पूरे रीजन को, भले ही ये छोटा है किससे, कॉन्टिनेंट से, बट ये इस और के रेस्पेक्ट में इतना बड़ा है कि हम इसको सब कॉन्टिनेंट बोलते हैं। ये डायरेक्ट क्वेश्चन ऑलरेडी यूपीएससी में पूछा जा चुका है कि why we call South Asia as a subcontinent. और ये दो स्टेटमेंट थी कि ये स्मॉलर है लेकिन ये क्या है, एशिया सेपरेटेड है किससे, सी से, हिल से, माउंटेन से। तो आपको ये चीज पता होनी। हाँ मिलेगी, मिलेगी।
अब दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन, लोग कहाँ रहते थे? तो मैंने आपको बताया नर्मदा रिवर के बारे में याद रखिएगा। People have lived along the banks of Narmada river, कई सालों तक रहे। तो ये क्वेश्चन आप प्लीज याद रखिएगा। अब यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या-क्या बन के आएंगे वो आपके साथ मैं डिस्कस करता हूं। उनको वास्ट वेल्थ थी किस चीज की? अब वो नदी के किनारे रहते थे तो आपको जानकर हैरानी रहेगी वो खाते क्या थे? फॉरेस्ट से जो मिलती थी उन्हें चीजें, प्लांट्स, सराउंडिंग ऑफ फॉरेस्ट, ये चीज याद रखिएगा। यानी कि उनको वास्ट नॉलेज, देखिए हर लाइन से आपको इंफॉर्मेशन मिल रही है NCERT की। अब अगर वहां पर यह लिखा है कि उनको वो क्या करते थे, जो फॉरेस्ट है उसके आसपास की चीजें खाते थे, यानी कि वहां के उनके प्लांट्स की उनको बहुत थॉरो क्या थी, नॉलेज थी, पहली बात। दूसरी चीज, कहीं पर भी यहां पर आपको जिक्र हुआ एग्रीकल्चर का क्या, तो प्लीज याद रखिएगा नर्मदा रिवर सिस्टम के आसपास में कहीं पर भी, कहीं पर भी प्लीज याद रखिएगा नर्मदा रिवर सिस्टम के आसपास में कहीं पर भी एग्रीकल्चर का जिक्र हमें NCERT में नहीं मिलता है पहले चैप्टर के अंदर में, ठीक है, क्लियर है। They use to collect roots, fruits and other forest produce. अब आपसे कह देंगे कि वो खेती करते थे, तो आप कह दोगे नहीं, अपने खाने के लिए वो क्या करते थे, रूट्स, फ्रूट्स और फॉरेस्ट को क्या करते थे, कलेक्ट करते थे। दे ऑल्सो हंटेड एनिमल्स, ये भी चीज याद रखिएगा। यहां से क्वेश्चंस हमेशा आते हैं कि वो क्या करते थे, शिकार करते थे, किसका, जानवरों का। यानी कि दोस्तों उनके पास में हथियार, इंटरप्रिटेशन यही होनी चाहिए, क्या इंटरप्रिटेशन भी होनी चाहिए। अब एक और चीज याद रखिएगा, यहां पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अब जब हम प्लांट्स की बात करते हैं दोस्तों तो प्लांट्स दोनों प्रकार के होते हैं, एक हेल्दी प्लांट्स भी होते हैं, एक पॉइजनस प्लांट्स भी होते हैं। तो यानी कि उनको थॉरो नॉलेज थी कि क्या पॉइजनस है और क्या चीजें नहीं खानी चाहिए, ये भी चीज उनको क्या थी, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, हम बात करते हैं हम किरथार हिल्स रेंजेस की, सुलेमान एंड किरथार हिल रेंजेस की बात करते हैं। यहां पर बताया जाता है कि 8000 साल पहले वीट एंड बार्ली की क्या होती थी, खेती होती थी। अब ये इतना इंपॉर्टेंट है, अब आपको कह देंगे वीट एंड बार्ली के हमें ट्रेसेस मिलते हैं कहां पर, नर्मदा रेंजेस के पास में, नर्मदा रिवर के पास में, तो कह देंगे नहीं, कहां पर आपको मिलते हैं, सुलेमान एंड किरथार हिल्स के पास में। इवन यहां पर रहने वाले लोग शीप, गोट, कैटल, इन सबको भी क्या करते थे, अपने पास में डोमेस्टिकेट करते थे और विलेजेस के अंदर में रहते थे। प्लीज ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आपके साथ में जो डिस्कस कर रहा हूं। देखिए मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, history को इसी तरीके से पढ़ना पड़ेगा, history को इसी तरीके से पढ़ना पड़ेगा। history की जो NCERT है सिक्स क्लास की, उसका जो पहली बुक है आर पास्ट, हमारा पास्ट, आवर पास्ट, प्लीज याद रखिएगा, हर किसी का पास्ट भी अलग अलग होता है, उसका भी रेफरेंस यहां पर है। तो ये आप इसको यूज कर सकते हो डाइवर्सिटी के अंदर में। अभी आगे बताऊंगा कि कैसे यूज कर सकते हो डाइवर्सिटी का, कभी ऐसे आ जाए, कभी कोई टॉपिक आ जाए तो आप यूज कर सकते हो। तो इसके अंदर में आपको पता है एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर में हम स्टोन एज की बात करते हैं। अब स्टोन एज के अंदर में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या-क्या आते हैं कि लोग कहां रहते थे, क्या खाते थे, क्या उनके साथ में कोई जानवर भी रहते थे, क्या वो पूजा पाठ करते थे, क्या वो वहां पर किसी के साथ ट्रेड करते थे। इस प्रकार के क्वेश्चंस यूपीएससी में आते रहते हैं। तो हमने सबसे पहला देखा नर्मदा रिवर सिस्टम। तो जब नर्मदा के आसपास में देखा तो हमने देखा कि वो क्या करते थे, एनिमल्स को हंट करते थे, फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, रूट्स, फ्रूट्स और जो फॉरेस्ट के प्रोड्यूस थे उनको खाते थे। यहां पर कहीं पर भी एग्रीकल्चर का जिक्र नहीं होता है। लेकिन जब हम बात करते हैं सुलेमान और किरथार हिल रेंजेस की, तो वहां पे 8000 साल पहले, 8000 साल पहले, टाइमलाइन देख लो, जीरो, अभी हम कहां पर हैं, 2000 पर हैं। तो यानी कि अराउंड 4000 बीसी के आसपास की बात कर रहे हैं। वहां पर हमें वीट और बार्ले की खेती के क्या मिलते हैं, सबूत मिलते हैं। और उसके बाद में एक और चीज, वो कहां रहते थे, विलेजेस के अंदर में रहते थे। यानी कि अब धीरे-धीरे यहां पर विलेजेस का सिस्टम, साथ में एक साथ मिलकर रहने का सिस्टम शुरू हो चुका था। साथ में शीप, गोट और कैटल जैसे एनिमल्स को साथ में रहने लग गए थे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये देखिए, दूसरा हमने कर लिया, दूसरा। अब तीसरे रेंजेस की अगर हम बात करें, कौन से, विंध्या, कहां पर, सेंट्रल इंडिया के अंदर में। देखिए अगर मैं दिखाऊं, ये रहा विंध्या सेंट्रल इंडिया के अंदर में। और दूसरा कहां पर, नॉर्थ ईस्ट के अंदर में गारो। अब उस वाले रीजन के अंदर में आ जाओ, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, डबल स्टार करके मार्क कर लो। Rice was first grown are to the north of Vindhyas, यानी कि विंध्या के नॉर्थ में कहीं पर, यहां कहीं पर क्या पहली बार हमें राइस की खेती के क्या मिलते हैं, ट्रेसेस मिलते हैं। प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। 2500 साल पहले हमें यह नजर आता है कि धीरे-धीरे जो गंगा नदी थी, अभी मैंने आपको बताया गंगा नदी ये रही, और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनके आसपास में क्या होने लग गया, विलेजेस बनने लग गए। ये प्लीज यहां से क्वेश्चंस आएंगे, इसलिए मैं सारी की सारी चीजें आपको मैप पर साथ-साथ लोकेट कराता जा रहा हूं। तो याद रखिएगा यूपीएससी में आपसे क्वेश्चन क्या-क्या पूछे जाएंगे कि राइस के ट्रेसेस हमें फर्स्ट टाइम कहां पर मिलते हैं, कह देंगे आपको विंध्यास में मिलते हैं, कह देंगे आपको गारो हिल्स के आसपास में मिलते हैं, कह देंगे आपको कहां पर मिलते हैं, आपको क्या नाम है सुलेमान हिल्स के आसपास मिलते हैं, कह देंगे आपको नर्मदा के आसपास मिलते हैं। तो आपको कहना नहीं, हमें कहां मिलते हैं, विंध्या सेंट्रल इंडिया के अंदर पे मिलते हैं। अब और आगे बढ़ते हैं तो इंदस के बारे में बात करते हैं। तो वहां पर हमें अर्लीस्ट सिटीज का हमें क्या होता है पता चलता है। कौन सी सिटीज, इंदस वैली सिविलाइजेशन। कब, 4700 साल पहले, जीरो यहां पर हम क्या आ गए, 2000 है, अभी 2022 चल रहा है, पीछे चले जाओ, यानी कि ऑलमोस्ट 2700 बीसी के आसपास में हमें क्या मिलते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन, वहां पर सिटीज का हमें जिक्र मिलता है। ठीक है, ये चीज है। अगर देखा जाए एंशिएंट टाइम के अंदर में गंगा और उसके ट्रिब्यूटरी के आसपास, अब देखिए मैं आपको बार बार कर रहा हूं, फ्रेमवर्क पढ़ते जाइए कि पहले हंटर्स थे, फिर हर्डर्स हुए, फिर धीरे धीरे क्या है थोड़ी थोड़ी जगह पे डोमेस्टिकेट करने लग गए, फिर उसके बाद में क्या है हम विलेजेस बनाने लग गए। अब जब विलेजेस धीरे धीरे बनने लग जाएंगे तो वो धीरे धीरे बड़ा स्वरूप लेते जाएंगे, सिटीज बनती जाएंगी, सिटीज बनेंगी, उसके बाद में और ज्यादा लोग आके रहने लग जाएंगे, ट्रेड होगा, मर्चेंट होगा, फिर उसके बाद में क्या होगा, बहुत बड़ी सिटीज बननी शुरू होंगी। एंशिएंट टाइम के अंदर में जिसको हम मगध एम्पायर कहते थे, क्या बोलते थे, मगध, वो डेवलप होना शुरू करता है। फिर हम महाजनपदास की बात करेंगे, महाजनपदास की बात करेंगे। और एक और चीज देखिए, कहेंगे आपसे कहेंगे कि एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर में हमें यह चीज देखने को नहीं मिलती है कि सूखे के कारण में, फ्लड के कारण में लोग माइग्रेट करते हों। तो ये चीज देखिएगा, मैन एंड वुमेन अपने काम धंधे के लिए, इवन नेचुरल डिजास्टर से बचने के लिए भी क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह पर क्या करते थे, माइग्रेट करते थे। Men and women moved in search of livelihood and also escape from natural disaster. तो आपसे कह देंगे कि जो उस समय पर लोग थे वो काम धंधे के लिए माइग्रेट नहीं करते थे, वो सिर्फ और सिर्फ नेचुरल डिजास्टर से बचने के लिए अपने आप को क्या करते थे, माइग्रेट करते थे। और उसके कारण में देखिए, अगर कोई इस रीजन से दूसरे रीजन के अंदर में माइग्रेट करके जा रहा है दोस्तों, तो क्या होगा, यहां का कल्चर वो दूसरे एरिया में लेके जाएगा और वहां का कल्चर वो एक्वायर करेंगे। और इसके कारण में दोस्तों क्या होता है, माइग्रेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है किस चीज का, कल्चर का अमलगमेशन के अंदर में, इंटरेक्शन ऑफ कल्चर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए हमें कल्चर के बारे में कहां से पता चलता है। हमें सारी की सारी चीजें जो उस समय पर स्टोन से थे, उस समय म्यूजिक है, इन सब चीजों से भी हमें कल्चर के बारे में पता चलता है। एक और चीज ये आपसे पूछ लेंगे, which of the following, which of the following act as natural barrier, natural frontier, hills, mountains and seas from the natural, from the natural frontier of the Indian subcontinent. ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा चुका है ऑलरेडी। मैं आपके साथ में बस चीजें डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि देखिए NCERT को लिखा ही इस तरीके से गया है और यूपीएससी की टेंडेंसी होती है कि वहां की एक एक लाइन से क्वेश्चन उठा लेते हैं और आप परेशान यही होते हैं कि ये कैसे याद किया जाए, यहां से कैसे याद किया जाए। तो मैं आपको वही समझा रहा हूं कि भाई स्टोन एज, स्टोन एज के अंदर में ये चीजें, इंडस वैली सिविलाइजेशन ये चीजें, तो वहां से ये चीजें क्या है याद करते रहिए, क्योंकि NCERT में अगर डायरेक्ट जिक्र है तो आपको क्या करना चाहिए, इनके बारे में पढ़ना चाहिए। ठीक है, क्लियर है। अब लैंड, आप सभी ने भारत का नाम सुना होगा, इंडिया और भारत ये सुना होगा। अब आपसे पूछा जा सकता है डायरेक्ट, कि भारत का नाम इंडिया कैसे पड़ा, भारत का नाम भारत कैसे पड़ा, तो उसका जिक्र भी हमें NCERT के अंदर में मिलता है। पहली बात अगर हम देखें इंडिया, तो इंडिया का नाम जो आता है वो कहां से आता है? इंदस से आता है, जिसको सिंधु कहा जाता है किसके अंदर में? संस्कृत के अंदर में। हमें इंडिया के बारे में यहां से पता चलता है। और ईरानियंस जो ये है भारत, इधर से जो ग्रीक्स और ईरानियंस जो आते थे, जो हमें देखते थे, उनके लिए हमें वो क्या कहते थे कि जो नॉर्थ वेस्ट से आते थे, कहां से आते थे? नॉर्थ वेस्ट से जो आते थे वो हमें क्या कहते थे? हिंदोज कहते थे और इंडोज कहते थे। प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। किसके बारे में कहते थे कि land of east of Indus. अब आपको पता है ये इंदस नदी है, इसके ईस्ट की तरफ ये जो लैंड है इसको क्या कहते थे? इंदोस कहते थे। क्या कहते थे? इंदोस कहते थे, या फिर इसको हिंदोस कहते थे। क्या कहते थे? हिंदोस कहते थे। प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। और वहीं से धीरे धीरे क्या है, इंडिया नाम आना शुरू होता है। तो इंडिया का यहां से क्या होता है, जिक्र होता है, ठीक है, क्लियर। अगला, द नेम भारत, भारत कहां से पड़ता है? नॉर्थ वेस्ट के अंदर में, इस रीजन के अंदर में एक क्या थे प्रकार के लोग थे या ट्राइब कह लीजिए, ग्रुप ऑफ पीपल थे, जिनको, जिनका जिक्र हमें कहां मिलता है? ऋग्वेद के अंदर में मिलता है। तो आपसे कह देंगे भारत का जिक्र कहां मिलता है? ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, तो कहां मिलता है? तो आपको पता होना चाहिए ऋग्वेद के अंदर में होता है, जिसका संस्कृत के अंदर में 3500 साल पहले, यानी कि जीरो, यहां पर क्या है 2000, यानी कि ऑलमोस्ट अराउंड 1500 के आसपास में हमें इसका क्या मिलता है, कॉम्पोजिशन के डेट के आसपास में एस्टिमेशन मिलता है दोस्तों। इसलिए हम, हमें पता चलता है क्या, इंडिया, सिंधु नदी, इंदस नदी, इंदोस, हिंदोस और क्या इंडिया, और भारत क्या है, ऋग्वेद के अंदर में जिक्र मिलता है इसका, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट, हमें कहां कहां से हमारे पास्ट के बारे में जानकारी मिलती है? सबसे पहली जानकारी मिलती है मैन्यूस्क्रिप्ट्स। मैन्यूस्क्रिप्ट्स हाथों के द्वारा लिखे जाते थे, ठीक है, किसके द्वारा? रिटर्न बाय हैंड्स, प्लीज याद रखिएगा। इनको मैन्यूस्क्रिप्ट्स इसलिए कहा जाता था क्योंकि हाथों के द्वारा लिखे जाते थे। किस पे लिखे जाते थे? पाम लीव्स के ऊपर में लिखे जाते, पत्तों के ऊपर में लिखे जाते थे, ठीक है। और आपके बर्च की जो छाल होती है उसके ऊपर में भी लिखे जाते थे। अब आपसे पूछ लेंगे कि बर्च कहां पर उगी, उगती थी, तो हिमालयाज में उगती हुई हमें पाई जाती है। अब आप सोच भी नहीं सकते NCERT कितने भरमा रहे हैं। आप सबके सब कहते होंगे NCERT से क्वेश्चन कहां से आ जाता है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेंगे कि अर्लियर जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं उनको मैन्यूस्क्रिप्ट्स क्यों कहा जाता था, क्योंकि वो हैंड के द्वारा लिखे जाते थे। दूसरी चीज, जो वो किस पे लिखे जाते, पाम लीव्स के ऊपर में लिखे जाते, बर्च के ऊपर लिखे जाते। बर्च कहां से मिलता था? आपको हिमालय से मिलता था। दूसरी चीज, मैन्यूस्क्रिप्ट आपके पाम ऑयल लीफ पर जो लिखे जाते थे, कहां पर? The manuscripts written on palm leaves are called ताल पत्र ग्रंथ। प्लीज याद रखिएगा, ताल पत्र ग्रंथ कहां से रिलेटेड है? पाम लीफ से रिलेटेड। और जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स बर्च बाग पे लिखे जाए, छाल के ऊपर में लिखी जाती थी, उसको भुर्ज पत्र लिख बोलते थे।
टाइम भी लिखा हुआ है, ये देखिए कि सिंस फिफ्थ सेंचुरी बीसी और फोर्थ सेंचुरी बीसी। ये प्लीज इन चीजों को क्या करिएगा, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। तो आप एग्जाम्पल देख सकते हैं जो पाम लीफ के ऊपर में मैन्युस्क्रिप्ट लिखा था, ठीक है, ये थाउजेंड ईयर्स अगो लिखा हुआ है। और पाम लीव्स को कट किया जाता था पेजेस के अंदर में, फिर उनको क्या किया जाता, बांध लिया जाता था, ठीक है, ऐसे कर करके बांध लिया जाता। उधर आप देख सकते हो होल, वैसे बांध लिया जाता, बुक बनाया जाता था। अब मैन्युस्क्रिप्ट से हमें क्या मिलता है, उस समय पर रिलीजन कैसा था, क्या-क्या प्रैक्टिसेस होती थी, किस प्रकार के राजा हुआ करते थे, क्या-क्या मेडिसिन मिलती थी, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ से मिलती हैं। पोएम्स का जिक्र मिलता है, प्लेज का जिक्र मिलता है, एपिक्स का जिक्र मिलता है, सारी चीज़ें हमें मैन्युस्क्रिप्ट से मिलती हैं। अब ये मैन्युस्क्रिप्ट्स कौन सी लैंग्वेजेस में लिखी थी? ऐसा तो है नहीं कि ऐसी हवा हवा में लिखी, कोई ना कोई भाषा का इस्तेमाल किया गया होगा। तो ज़्यादातर मैन्युस्क्रिप्ट हमें संस्कृत भाषा में मिलती हैं, हमें प्राकृत भाषा में मिलती हैं, जिसको ऑर्डिनरी लोग इस्तेमाल करते थे। प्लीज ये भी चीजें अब देखिए, स्ट्रेटिफिकेशन लैंग्वेज के अंदर में भी स्ट्रेटिफिकेशन है क्लास का, कि जो संस्कृत है वो उस समय पर जो एलिट क्लास होती थी संस्कृत इस्तेमाल करते, ऑर्डिनरी जो लोग जो लैंग्वेज इस्तेमाल करते थे प्राकृत और तमिल भाषा। तो अब ये देखिए तमिल कितनी पुरानी, कहां से इसका ओरिएंटेशन हमें नजर आ रहा है। अब आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे कि मैन्युस्क्रिप्ट्स उस समय पर कौन सी भाषाओं में मिलते थे। आपको कह देंगे ब्राह्मणी, प्राकृत, संस्कृत, तेलुगु, तमिल, किसमें? तो आपको ये तीन जरूर याद होने चाहिए, तीन जरूर याद होने चाहिए, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। दूसरा आता है, अभी हमने मैन्युस्क्रिप्ट्स के बारे में पढ़ा, फिर नेक्स्ट सोर्स क्या मिलती है इंफॉर्मेशन, इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन जिनको हम हार्ड सरफेस पे क्या करते हैं, लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल स्टोन के ऊपर में आप कार्व करते हो, फॉर एग्जाम्पल आप फर्श के ऊपर में कार्व करते हो, फॉर एग्जाम्पल मेटल के ऊपर में आप जब कार्व करते हो, यानी कि आप क्या करते हो, writings on relatively hard surfaces such as stone और मेटल, उसको हम बोलते हैं इंस्क्रिप्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंस्क्रिप्शन बोलते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब यहां पर क्या है इंस्क्रिप्शन, यहां पर where man, women, kings, queens, सबके रिगार्डिंग यहां पर क्या है सारी चीजें लिखी जाती थी, ठीक है। बैटल्स के बारे में लिखा जाता है। हाँ, बैटल का जिक्र आते ही क्या आ जाता है आपको, अशोका का याद आ जाएगा, ठीक है। अशोक ये लीजिए, कंधार के अंदर में प्रेजेंट डे जो कहां पर है, अफगानिस्तान के अंदर में, ये 2250 साल पुराना हमें इंस्क्रिप्शन मिलता है। अब यहां से देखिए ऊपर की अगर आप जूम करके कभी देखेंगे NCERT को, तो ऊपर की जो ये पूरी की पूरी है, यहां की हैंडराइटिंग अलग है, यहां की हैंडराइटिंग अलग है, यानी कि यहां से ये भी पता चलता है कि अलग-अलग टाइम फ्रेम में लिखा गया है, ठीक है, क्लियर है, अलग-अलग टाइम फ्रेम के अंदर में भी लिखा गया है। अब इंस्क्रिप्शन के अंदर में दो भाषाओं का जिक्र होता है, दो स्क्रिप्ट का, लैंग्वेज और स्क्रिप्ट का, ग्रीक एंड अरामिक। प्लीज इसको याद रखिएगा, ये वाला जो है अरामिक है, प्लीज याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उर्दू हम एडी की बात कर रहे हैं, अभी हम बात कर रहे हैं मैन्युस्क्रिप्ट्स की, जो थर्ड सेंचुरी बीसी और जो फोर्थ बीसी उसकी बात कर रहे हैं, मैन्युस्क्रिप्ट की बात कर रहे हैं दोस्त, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज याद रखिएगा कौन कौन सी लैंग्वेज, ग्रीक और अरामिक ये लैंग्वेज है। आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी हैं, stone, brick, painting, tools, weapon, pots, ये सारी चीजें भी हमें बताती हैं। Bones of animal, birds, fish, ये सब के सब स्टडी करी जाती हैं कि कौन से कब कहाँ पर थी, ठीक है, जिससे हमें क्या पता, पता चलता है कि हमें वहाँ के सोर्सेज के बारे में पता है। जैसे आपको पता होगा कि हॉर्स के ऊपर में क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय पर वो हॉर्स को डोमेस्टिकेट करते थे या नहीं थे, हॉर्स उनको नोन थे या नहीं थे, ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है, ऑलरेडी आ चुका है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब जैसे आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि क्या शीप, गोट, अब से आपसे पूछ लेंगे कि जो, अ, किरथार वाला रेंज था वहां पर वो काव को क्या करते, डोमेस्टिकेट करते थे। अब हमने NCERT में नहीं पढ़ा है, अब यूपीएससी जो करेगा वो NCERT को रेफरेंस मानकर ही बनाएगा NCERT, तो वहां से आपको सारी चीजें क्या करनी चाहिए, पढ़नी चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा समय दीजिए अशोक जी। वो क्या होता था कि डा-, जब लाइव स्ट्रीम चलती है उसके बाद में वो डाउनलोड होने का ऑप्शन आता है, ठीक है, क्लियर है। अब ये चीज आप एग्जाम के अंदर में लिख सकते हैं कि क्या डाइवर्सिटी सिर्फ और सिर्फ अभी प्रेजेंट टाइम के अंदर में, आज ही हमने हिंदू न्यूज़पेपर में आर्टिकल पढ़ा कि सेंट्रलाइजेशन का जिक्र करा हमने, किसका किया, सेंट्रलाइजेशन का जिक्र किया। तो इसके अंदर में भी देखिए NCERT के अंदर क्या बताने की कोशिश की गई है। NCERT के अंदर में ये बताने की कोशिश की गई है कि ये जो पास्ट पढ़ते हैं हम क्या पढ़ते हैं, वन पास्ट है या फिर मल्टीपल पास्ट है। तो ये कहते हैं कि मल्टीपल लोगों के मल्टीपल पास्ट है। हो सकता है नॉर्थ वेस्ट रीजन के लोगों के अपने कुछ अलग पास्ट हों, लेकिन जो यहां पर फार ईस्ट के जो लोग हैं उनके अपने अलग पास्ट हों। यानी कि दोस्तों the lives of herders और farmers were different from those of kings and queens. पहली बात, रीजन के हिसाब से भी हर किसी के एक्सपीरियंस क्या हो रहे हैं, डिफरेंट हो रहे हैं। यानी कि क्या है, लाइफ जो है मर्चेंट की अलग होगी, जो क्या नाम है किसी का पेशा अलग है, मान के चलिए कोई हर्डर है या फिर कोई फार्मर है, उसके दोनों के बीच में क्या है, डिफरेंस होगा उसके एक्सपीरियंस के बीच में। तो ये चीज याद रखिएगा, it is even true today as people followed different practices and customs in different parts of the country. यानी कि हमारी जो डाइवर्सिटी की हिस्ट्री है हमें हमारे एंशिएंट टाइम से नजर आती है, एंशिएंट टाइम से हमें ये नजर आती है, ठीक है। व्हाट डू डेट्स मीन, जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया, जब हम बात करते हैं बिफोर क्राइस्ट, और जीरो को हमने क्या माना, जीरो को हमने मान लिया जिस साल जन्म हुआ किसका, क्राइस्ट का जन्म हुआ। तो प्लीज याद रखिएगा, अगर आपको मैं चार्ट के हिसाब से समझाने की कोशिश करूं, ये हो गया आपका जिस दिन क्राइस्ट का जन्म हुआ है। अब आगे की तरफ जिसको जाते हैं तो जिसको हम कॉमन एरा भी बोलते हैं, एडी भी बोलते हैं, ठीक है। आगे की तरफ जो हम 2022 में जाएंगे, और पीछे की तरफ जब जाते हैं तो 500, 1000, 1500। तो अगर मान के चलिए कोई कहता है कि 37 ईयर्स बिफोर, ठीक है, 37 ईयर्स बिफोर या फिर 3700। तो ये रहा आपका, यहाँ तक क्या है 2022, तो यानी कि हम क्या हो गया यहाँ से आगे जीरो तक। अब क्या है 1700 मान लीजिए, ठीक है, तो यहाँ पे 1700 बीसी, तो ये प्लीज़ याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, प्लीज़ याद रखिएगा, कॉमन एरा आपके लिए होमवर्क है, ये होमवर्क है। देखिए मुझे लगता है कि हो सकता है आपको ये थोड़ा सा लेक्चर बोरिंग टाइप का लग रहा हो, बट NCERT है दोस्तों, मैंने जितना हो सकता था आपको प्रेजेंट टाइम से कनेक्ट करने की कोशिश करी है। अगर नहीं कनेक्ट कर पा रहे हो फिर इसको एक बार रिवीजन करिए, और मैं इसकी पीडीएफ आपके साथ शेयर कर दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट समरी है। और मैं बार बार एम्फेसाइज नहीं कर सकता हूँ कि यूपीएससी के लिए NCERT कितनी ज़्यादा क्या हो सकती है, इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब जैसे आप ये देखिए, NCERT का ही मैच द फॉलोइंग करके क्वेश्चन है, NCERT का ही। अब ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में अगर आ जाए तो आप कहाँ से देखिए, फर्स्ट सिटी कहाँ पर, मगध का क्या है, Narmada valley, Indus and its tributaries और गंगा वैली, किसके लिए क्या क्या फेमस है। फर्स्ट बिग किंगडम क्या होगा, hunting and gathering, cities about 25 years ago, early agriculture और फर्स्ट सिटीज। इसको मैच द फॉलोइंग करिएगा, इसको मैच द फॉलोइंग करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मैं कह रहा हूं कि ट्रस्ट मी, या आप मेरे साथ में धीरे धीरे करके एक एक लेक्चर करते जाएंगे तो आपकी हिस्ट्री बड़ी स्ट्रांग होती जाएगी, हिस्ट्री बड़ी स्ट्रांग होती जाएगी। और ये आगे आपको पता ही है, be not afraid of growing slowly, only of standing still. धीरे धीरे ग्रो करने से कभी भी परेशान नहीं होना चाहिए। परेशान और घबराना सिर्फ उस चीज़ से चाहिए कि हम खड़े रहते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। मेरा इसका मेरा टारगेट यह है कि सिक्स टू ट्वेल्थ हिस्ट्री की NCERT को पूरा कंप्लीट करना है। चैप्टर वन की मैंने आपके साथ समरी करी है। मैं फिर कह रहा हूँ इसके अंदर में क्या-क्या पढ़ना है। एंशिएंट यानी कि स्टोन एज के समय पर जो जो चीज़ें मुझे इंपॉर्टेंट सोर्सेज लगे वो मैंने आपके साथ में यहाँ पर डिस्कस किए, क्योंकि ये समरी का सेशन है। और फिर याद रखिएगा एंशिएंट हिस्ट्री को हम डिवाइड करते हैं स्टोन एज, फिर इसके बाद में हम आएंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन, वो भी पढ़ेंगे अब next chapter Indus valley civilization से रिलेटेड है। फिर उसके बाद में धीरे धीरे हम चलते जाएंगे वैदिक एरा, फिर महाजनपदास, फिर हम मौर्य को भी पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में हम गुप्ताज को भी पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में हम बुक्स, लिटरेचर, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। और वो आप खुद सोचिए क्या कोई चीज़ NCERT से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है? इन्हीं बुक्स को कंपाइल करके आपको नोट्स बनाकर दे दिए जाते हैं कि आप खुद सोचिए। आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि मगध, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा विंध्यास, सबसे पहले चावल की खेती कहां पर देखने को मिली, विंध्यास।
ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, इंपॉर्टेंट हैं। आपसे पूछा जाएगा कौन कौन सी भाषाएं, तो आपको मैन्युस्क्रिप्ट की तीनों भाषाओं के नाम पता होने चाहिए। इंस्क्रिप्शन में दोनों जो स्क्रिप्ट और लैंग्वेज है उसका नाम पता होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि कौन कौन से डोमेस्टिकेशन किस किस का हुआ। और जब आप इलेवंथ और ट्वेल्थ की NCERT पढ़ने बैठोगे तो आपको इतना ईजी लगेगा, आप कहोगे सारी चीज़ें निपट गई हैं। ठीक है, क्लियर? मेरे ख्याल में तो नहीं है दोस्त इसके बाद में। और अगर नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, वही चीज़ मैंने आपको फर्स्ट सेशन में बार बार कह रहा हूँ, इसके नोट्स क्यों बनाने हैं दोस्त? मैं आपको पीडीएफ शेयर तो कर रहा हूँ, क्यों नोट्स बनाने हैं? ये रहा Prashant Tiwari पीडीएफ नाम का टेलीग्राम चैनल है, Prashant Tiwari पीडीएफ एक टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लो, क्यों नोट्स बनाने हैं? ठीक है, तो सारी चीज़ें हैं। एंशिएंट से हमने शुरू करी है, धीरे धीरे चलते चलते हम मेडिवल पे अभी आएंगे, फिर मॉडर्न को भी करेंगे। रोज़ एक चैप्टर रहने वाला है अपना, रोज़ सुबह ग्यारह बजे एक चैप्टर रहेगा। धीरे धीरे चीज़ें बिल्ड करेंगे। और अगर कोई भी इसमें भी अभी कोई डाउट है तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, बता सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, लेकिन ऐसे ही अपनी ये समरी रहने वाली है। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। ठीक है भाई, देखिए मैं दो चीज़ों के लिए तो हमेशा सजेस्ट करता हूँ, मतलब यूपीएससी की तैयारी के अंदर में कभी भी इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि क्या NCERT पढ़ना है या नहीं पढ़ना। भाई अगर आप NCERT को स्किप करके जाओगे तो यूपीएससी में कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। ठीक है, ठीक है, क्लियर है? तो चलें इस चीज़ को शुरू करते हैं। अगर वो आउटडेटेड होंगी तो इसको हम अपडेट करेंगे। NCERT अभी भी स्कूल में पढ़ाई जा रही हैं, अगर वो आउटडेटेड हों, क्योंकि अपडेटेड एनसीईआरटीज़ हैं। अगर NCERT के अंदर में कोई चीज़ें चेंज हुई हैं तो उनको चेंज करके पढ़ाया जाएगा, टेंशन नहीं लेना किसी को भी। ठीक है, चलें तो मिलते हैं अगले सेशन के अंदर में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। ठीक है, और यही है बुक। ठीक है, ठीक है, ग्यारह बजे रोज़ सेशन हुआ करेगा। ठीक है, चलें मिलते हैं अगले सेशन में। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।